नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Hamara Metro Live में हूं राजकुमार अग्रवाल। दोस्तों, आज उत्तर प्रदेश के अंदर एक ऐसी वीडियो ने हलचल मचा रखी है जिसको लेकर के पूरा देश में त्राहिमाम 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 मचा हुआ है। वीडियो क्या है आप जानते हैं, ज़रूर देखी होगी, नहीं तो हम आपको ये दिखाएंगे आपको जल्दी। वीडियो में क्या है हम आपको बता देते हैं, और आज हम उस वीडियो को लेकर के किससे बात कर रहे हैं ये भी हम आपको बता देते हैं। मेरे साथ हैं ज़ीनत अंसारी जी। आप एक राष्ट्रीय संस्था चलाती हैं, राष्ट्रीय संस्था की राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं और पार्टी से भी जुड़ी हुई हैं, लेकिन हम पार्टी की बात नहीं करेंगे क्योंकि एक संस्था चलाती हैं, एक महिला हैं, इसलिए हम महिला की बात करेंगे। मेरे साथ हैं मेरे सहायक नीरज पांडे जी। नीरज पांडे जी का सवाल, मेरा सवाल जीनत से सीधे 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 क्या है सवाल, बात करते हैं। जीनत जी, आपने जो अभी वीडियो देखी कि जावेद हबीब जो अपने आप को super hair stylist, hair experts बताता है, वो महिलाओं का अपमान कर रहा है। कैसे कर रहा है ये तो आपने देख लिया, मैं उसको बताना भी नहीं चाहूँगा क्योंकि इतना घृणित कार्य है ये। इस कार्य के लिए आप क्या कहना चाहेंगी?
पहली बात तो ये है कि <clears throat> जावेद हबीब जो हैं वो एक अपने आप में एक ब्रांड है और शायद वो इतना घमंड में चूर हो गए हैं कि उनको यही नहीं पता है कि वो महिलाओं का कैसे अपमान कर रहे हैं। और फिर मैं किसी मज़हब को टारगेट ना करते हुए, कम से कम मैं आज मजबूरी में एक, मैं भी एक मुसलमान हूँ, एक महिला हूँ, उस नाते से मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारे मज़हब में सिर को, चेहरे को इतनी मान्यता दी गई, इतनी अहमियत दी गई है। वो एक कहना चाहिए नर पिशाच आदमी जो बहुत ही अपने लफ्ज़ों में, मैं उसको क्या, उसके लिए शब्द मेरे पास का मैं शायद बोलने के लिए, जो मतलब कि सिर पे थूक रहा है, जो एक इज्जत है हम लोगों के लिए, जो बस सिर ढकने, जिसको हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारे अल्लाह ताला ने भी कहा है कि औरत जो है वो अपने चेहरे को, सिर को कवर करके रखती है, उसी पे वो थूक रहा है। तो ये तो एक महिलाओं का ऐसा अपमान है जिसको हम महिला होने के नाते से बिल्कुल हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। और मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि जो महिला उसके फेवर में है या जो कुछ उसके, आ, उसकी साथ देना चाह रही है, उनके, उनके खिलाफ भी सख्त से सख्त कार्रवाई, कार्रवाई की जाए। तो
अपमान कर रहा है ऐसा कहना है ज़ीनत अंसारी जी का। लेकिन आप एक मुस्लिम महिला हैं, मुस्लिम महिला में इतना क्रोध है तो अब आप सोचिए जो हिंदू महिलाएं हैं उनमें कितना क्रोध होगा।
क्योंकि हिंदू महिलाओं में हिंदुओं को, हिंदुओं में हिंदू महिला को स्पेशली नारी का, नारी को देवी स्वरूप भी कहा जाता है, घर की लक्ष्मी कहा जाता है, पूजनीय योग्य कहा जाता है। और कहते हैं ना, ये कन्या दान, दान जो कहते हैं सबसे बड़ा दान होता है, वो भी हमारे हिंदू धर्म में कन्यादान होता है, उसकी हम पूजा करते हैं।
नहीं नहीं, मैं आपको बीच में रोकती हूँ कि मुस्लिम मुस्लिम धर्म में भी मतलब कि ये कहा गया है कि जो मनुष्य एक बेटी का इज्जत के साथ में शादी करके उसे ससुराल भेज देगा तो उसको एक हज का सवाब मिलता है। कोई आदमी अगर मान लो जैसे कि मैं हूँ, मैंने किसी एक लड़की का एक लड़के का रिश्ता करवा दिया तो एक हज का सवाब मिलता है। तो ऐसा नहीं है हिंदू धर्म में, मुसलमान धर्म में भी लड़कियों की बहुत अहमियत है। हमारे जो पैगंबर हुए हैं, जब उनकी बेटी आती थी तो वो खड़े होकर के उसका स्वागत करते थे। तो महिलाओं की तो इतने इतनी बड़ी मान्यता है हमारे धर्म में भी और हिंदुओं में भी है, एक देवी का रूप माना जाता है। तो महिला वो हिंदू हो या मुसलमान हो, देवी का रूप है, वाकई उसका रूप है वो, उसकी इज्जत करनी चाहिए। और ये ऐसे जो मतलब कि कहना चाहिए जो घमंड में चूर हो चुके हैं, जिनको कुछ पता ही नहीं है, इसका मतलब तो ये है कि वो, मैं उसको नहीं मानती, वो इंसान नहीं रहा है, उसको जिसमें इतनी शर्म ही नहीं है।
अगर हम इस बात को कहें mahila ka apmaan nahin sahega hindustan,
बिल्कुल नहीं सहेगा हिंदुस्तान।
तो ऐसे जावेद हबीब के साथ क्या किया जाए वो बात आगे करेंगे। मेरे साथ पांडे जी भी हैं, लेकिन जावेद हबीब की भी एक बहन होगी, एक माँ होगी, एक पत्नी होगी। क्या थूक करके वो क्या संदेश देना चाहता है? एक ऐसा घृणित संदेश आज पूरा देश वो यहाँ से भाग चुका है, लेकिन उसके मुंह पर जहाँ भी कोई चर्चा होती है तो आज भी लोग, महिलाएं, पुरुष, बच्चे थूक रहे हैं। आप क्या कहना चाहेंगे?
राजकुमार जी, सबसे पहले तो जो आपने कहा है कि वो यहाँ से भाग चुका है, तो मैं एक समाज सेविका होने के नाते मैं पहले तो अपनी सरकार से भी सवाल पूछना चाहती हूँ कि आखिरकार जो आदमी इतनी घृणित कार्य किया है तो उसे भागने कैसे दिया गया है?
बहुत अच्छी बात,
उसको तो भागने बिल्कुल नहीं देना चाहिए। और जिस देश ने उसको सपोर्ट किया है उसको भी सपोर्ट नहीं करना चाहिए। वो जहाँ पे जिस जगह वो छुप के बैठ गया है तो वहाँ पे भी तो उसकी एंट्री नहीं होनी चाहिए। क्योंकि सऊदी अरबिया में भी तो कहते हैं कि जब वहाँ पर हिंदुओं की कहते हैं कि वहाँ पर एंट्री बैन है, तो ये तो ना हिंदू है ना मुसलमान है, जिसे किसी भी संस्कार का, सभ्यता का, जिसे कुछ पता ही नहीं है, तो उसको तो वहाँ भी एंट्री बैन होनी चाहिए। और फिर इस तरह के जो ये कुकर्त्य करके यहाँ से भाग जाते हैं, तो मैं प्रशासन भी इसमें कहीं ना कहीं जिम्मेदार है जो ऐसे लोगों को बढ़ावा देता है। तो उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए कि जिसने इसका पासपोर्ट पे वीज़ा लगाया होगा, इसे भागने में मदद की होगी, उन लोगों के भी खिलाफ एक्शन लिया जाए। और मैं अपनी सरकार से मैं ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। और मैं लिखित में भी ये बहुत जल्द कल ही ज्ञापन दूंगी कि उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई कार्रवाई की जाए। जावेद हबीब को तो देश में अब घुसने ही ना दिया जाए। अगर वो यहाँ से चले गए हैं तो उन्हें वापस मेरे भारत जैसी पवित्र धरती पे नहीं बुलाया जाए।
बहुत बड़ी बात कह दी है। एक मुस्लिम महिला ने ये बात जब कही कि उसको इस देश में प्रवेश भी न दिया जाए। तो मैं कहूँगा, मैं सैल्यूट करूँगा एक ऐसी महिला के लिए जिसने अपनी के साथ साथ हिंदू महिलाओं की भी रक्षा के लिए जो कदम उठाया जाए। बहुत बड़ी बात। पांडे जी कुछ कहना चाह रहे थे?
ज़ीनत जी, आप अल्फलाह ह्यूमनिटी काउंसिल के अध्यक्ष हैं, आप हमेशा महिलाओं के बारे में आवाज़ उठाती रहती हैं।
कम जी। जी जी।
इतनी बड़ी घटना घटी है और उसके बाद भी एफआईआर दर्ज नहीं हुई, उस आदमी के विरोध में कोई एक्शन नहीं लिया गया, तो आप इस पर क्या सरकार से मांग करेंगी?
नहीं, सरकार से तो मैं मांग करूँ ही करूँगी, पर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट और ये बीच में रोकना चाहती हूँ कि इतनी बड़ी घटना हुई है, इतना बड़ा कार, इतना गलत कार्य हुए हैं कि जो भी हमारे मुसलमान जो मौलाना है, उलमा है, उन्होंने आज तक कोई उसके ख़िलाफ़ कोई बात जारी नहीं की है, कोई फतवा जारी नहीं किया है। अगर यही कुछ काम एक मुस्लिम महिला कर लेती है तो उसके ख़िलाफ़ फतवा जारी किया कर दिया जाता है। तो मैं उनकी, उनको भी ये कहना चाहती हूँ कि कम से कम ऐसे लोगों को, ऐसे लोगों के बारे में भी दो शब्द आप बोलिए प्लीज़, कि कम से कम मुसलमान जो महिलाएं हैं, मैं, हम लोगों को भी थोड़ी राहत मिले कि हाँ हम लोगों के लिए भी कोई बोलने वाला है। जो मौलाना जो अपने आप को ठेकेदार बनाए बैठे हैं, तो मैं उनसे भी ये अपील करना चाहती हूँ, सरकार से भी कहती हूँ कि ऐसे संगठनों पे भी रोक लगाना चाहे जो सिर्फ सरकार जो हम लोग, हम महिलाओं के लिए जो कार्य करना चाहती है, सिर्फ वो उसी पे उंगली उठा देते हैं। वो तीन तलाक का हो या अगर मान लो अभी जैसे कि अभी इसके अंदर ये बिल पास हुआ था, अट्ठारह साल से इक्कीस साल उम्र कर दी गई थी। जब भी सबसे ज़्यादा अगर बेचैनी हुई थी तो हमारे मौलाना उलमाओं को हुई थी, तो आखिरकार उनको भी बैन लगाना चाहिए। मैं तो ये भी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। और यह है कि सरकार से मेरा ये अनुरोध है कि जो ऐसे गलत काम करते हैं उनके विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। और फिर मेरा यही अपील है कि अगर मान लो वो देश छोड़ चुका है तो उसे देश में दोबारा एंट्री नहीं की जानी चाहिए उसकी।
ज़ीनत जी, आप एक मुस्लिम महिला भी हैं और शरीयत के या किसी धर्म में ये क्या मान्यता मिलती है कि किसी के सर पर या किसी के बाल पर थूका जाए? ये क्या किसी धर्म में जायज़ है?
नहीं, ये तो हमारे बता रही हूँ किसी भी धर्म में जायज़ ही नहीं है। अफसोस की बात तो यही है कि जो आजकल के अपने आप को मुसलमान कहते हैं उनको पता ही नहीं है कि मतलब कि थूकना तो वैसे ही मना है। और आप मतलब कि किसी के सिर पे, मैंने बताया है कि आदमी किसी भी धर्म ले लीजिए, सनातन हो चाहे वो मुस्लिम धर्म हो, सिर को ढांप के रखने का एक प्राचीन काल से प्रचलन चला आ रहा है, वो आज तक भी है। तो इस जो आदमी सिर के ऊपर, ये सोचो सिर के ऊपर थूक रहा है। अब पर मैं उन माँ बहनों से भी अपील करनी चाहती हूँ जो वीडियो में देखा है कि जो लड़कियाँ हैं, महिलाएं हैं, वो क्लैपिंग कर रही हैं, हंस रही हैं, उनको भी कम से कम शर्म आनी चाहिए। उनको अंदर एक अपनी जो उनके अंदर जो एक शक्ति है, जो एक देवी का रूप है, उसी टाइम उन्हें विरोध करना चाहिए था। शायद तभी के तभी उसको वहीं का वहीं एक उसका इलाज कर देना चाहिए था। मैं अपने कठोर शब्दों में।
जी ना जी, जी ना जी, मैं रोकना चाहूँगा आपको। आपने बड़ी अच्छी बात कही कि इलाज कर देना चाहिए था।
इलाज किस तरह का? कानून अपने हाथ में लेना चाहिए था, यानी उसके रैपट, घूसे, लात, डंडे मारने चाहिए थे। आप क्या कहना चाहते हैं?
नहीं, ये कानून हाथ में लेने वाली कहाँ बात हो गई? ये कानून एक बताइए कि अगर कोई मेरे साथ में बदतमीज़ी कर रहा है तो मुझे अपनी हिफाजत के लिए क्या अपनी अपनी इज्जत बचाने के लिए मुझे कुछ काम करना ना चाहिए? वो कानून हाथ में लेना हो गया। एक आदमी इतना घृणित कार्य कर रहा है, सिर पे थूक रहा है, मतलब कि जिसको सुनने के बाद भी आदमी एकदम, कैसे मैं क्या वर्ड कहूँ कि मेरे शायद शब्द नहीं है कि कैसा आदमी को कितना गंदा काम कर रहा है। ये हमारे मज़हब से भी हटके, हमारे मज़हब में भी नहीं है ये, और एक महिला का अपमान कर रहा है। तो महिला आ, बाद में मतलब कि ये वो इंतज़ार करती रहे कि मैं बाद में जाऊंगी और मैं जाके कानून का सहारा लूँगी।
मैं मैं यही आ रहा था, मैं आपसे कहना चाह रहा था इस बात के लिए, ये जो थूकने की जो परंपरा है, एक तरह का जिहाद, एक कैंपेन, एक अभियान चल रहा है। कोई रोटियों में थूक रहा है, कोई सब्जी में थूक रहा है, कोई पानी में थूक रहा है, कोई सिर पे थूक रहा है, कोई मुंह पे थूक रहा है। ये तो सरासर कैमरे पर जब जावेद हबीब, इससे पहले भी वो थूक चुका है, पहली बार नहीं थूका है, लेकिन समाज जागरूक अचानक से हुआ, लोगों ने कार्रवाई की मांग की, लेकिन मांग के साथ साथ आपने एक बात और कही थी, सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन ऐसी कौन सी कार्रवाई है जिसमें कि इसको फांसी पर लटका दिया जाए, क्योंकि कानूनी सख्त नहीं है हमारे यहाँ।
पहले तो मैं पहले मैं पहले मैं पहले मैं आपको बीच में रोकूंगी। जैसे कि ये थूकने का जो प्रक्रिया है ये लगातार चल ही रही है, कोई फलों पे थूक रहा है, कोई खाने में रोटी में थूक रहा है। तो मुझे अफसोस इस बात का भी है, ये जो जावेद हबीब का भी प्रकरण है ये कम से कम आठ दस दिन से चल रहा है, पर अभी तक कोई महिला जल्दी से, मैं किसी का हिंदू या मुसलमान कोई भी महिला इसके खिलाफ नहीं आई। एक तो बात ये है, और फिर ये कि जब इलेक्शन का टाइम आ रहा है तो ये प्रकरण अब इतना तूल भी पकड़ रहा है। उससे पहले भी अगर सरकार चाहती तो रोक लगाती या कुछ मतलब कि जो भी है जिसके साथ भी होटल में या वो बंद करने, वो काम बंद करना, बंद करवा दिए जाते, वो होटल था रोटी बनाने वाला या कोई सब्ज़ी बेचने वाला था, तो अगर उसी टाइम ही सख्त कार्रवाई कर दी जाती और इसके अंदर जो मुस्लिम उलेमा है वो भी सामने आते, उनको बताते कि देखो ये हमारे मज़हब में कितना गलत है, किसी चीज़ के ऊपर अपने कीटाणु फेंकना, अपने जर्म्स फेंकना, तो जो एक गुनाह है आप वो कर रहे हो, अगर वो भी रोकते तो शायद आज इतनी ज़्यादा बात आगे ना बढ़ती, जबकि इलेक्शन का टाइम भी है, सब कुछ भी है। तो मैं इस चीज़ को मुद्दा ना बना करके कि ये एक हिंदू मुसलमान का ये क्या है, पर ये एक बहुत घृणित और गलत कार्य है, क्योंकि जो आदमी जिसको यही नहीं पता है मुसलमान होने के नाते कि मैं कितना गलत कार्य कर रहा हूँ, तो उसके अगर पहले ये सज़ा हो गई होती उन लोगों को तो शायद आज जावेद हबीब जैसी की इतनी औकात नहीं थी कि वो किसी महिला का अपमान करता। इसमें महिला भी जिम्मेदार है कि उन्होंने उस टाइम उसका अपमान करते हुए देखा, क्लैपिंग करी, तो उतनी महिलाएं भी जिम्मेदार हैं। तो उनको भी, महिलाओं से भी, भी अपील करती हूँ, वो अपने अंदर की जो देवी बैठी हुई है उसको जगाएं।
उसको जगाए, ना कि क्लैपिंग करे। जावेद जावेद हबीब जैसे नर पिशाच से ना तो बाल कटवाए, ना उनके उसके सैलून में जाना बंद कर दे। हर धर्म की महिलाओं से अपील करती हूँ, मैं मुसलमान होने के नाते हर महिलाओं से अपील करती हूँ कि चाहे भले ही वो एक बेचारी, बहुत सी महिलाएँ ऐसी हैं जिन्हें रोज़गार की ज़रूरत है, आप उन्हें रोज़गार दो, जावेद हबीब जैसे इंसान से नहीं। और उसको तो ये बहुत अच्छा हुआ, खुद ही डर की वजह से इंडिया छोड़ के भाग गया है। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि उसे अब मेरे पावन पवित्र देश में ना ही लाया जाए।
बहुत बड़ी बात ज़ीनत जी ने बताई कि देश में न लाया जाए, लेकिन हम इससे भी आगे थोड़ा सा बढ़ेंगे क्योंकि आप एक महिला हैं, वो किसी का बच्चा भी है। ये जो संस्कार हैं थूकने के, कहाँ से उत्पन्न होते हैं और ये सिर्फ मुस्लिम उनके लोग, मुस्लिम लोगों में क्यों होते हैं? मैं आज से पहले कुछ बात बताता हूँ आपको। एक कुछ एक फिल्म स्टार हैं आमिर खान। आमिर खान कहते हैं मैं जिस लड़की के हाथ पर थूक देता हूँ, मुंह पर थूक देता हूँ, तो वो लड़की नंबर वन स्टार बन जाती है। क्या उसने कभी अमिताभ बच्चन के मुंह पर थूका है? क्या जया बच्चन के मुंह पर कभी थूका है? क्या कभी हेमा मालिनी के मुंह पर थूका है? वो नंबर वन की स्टार और सुपर स्टार रहे हैं वो लोग। तो ये कैसी सोच है ये थूकने की?
ये तो पर, परवरिश की। मैंने कहा ना कि देखिए, अगर एक महिला, अब एक जो माँ है, अगर उसका मतलब कहा है कि उनके परवरिश में खोट है, वो आमिर खान हो चाहे जावेद हबीब हो, एक्स वाई जेड कोई भी हो, अगर वो जैसे कि आमिर खान कह रहे हैं कि मैं जिस लड़की के हाथ पे थूक देता हूँ सुपरस्टार बन जाती है, तो ये हम हम लोगों के लिए, हम महिलाओं के लिए बहुत ही शर्मनाक बात है कि हम आ, हम अपने आप को प्रूफ ना करके हमें आज भी पुरुषों का सहारा लेना पड़ता है कि हम थुकवा करके तब हम सुपरस्टार बन सकते हैं या हम किसी काबिल तब बन सकते हैं। आप अपने अंदर की जो पावर है, जो शक्ति है, जो देवी है, आप उसको जगाइए। आमिर खान जैसे लोगों से थुकवाइए मत। आपके अंदर अगर काबिलियत है, आपके अंदर कोई अगर गुण है, तो आप अपने आप निकालिए, आपको ज़माना सैल्यूट करेगा। आप क्यों भी आज, वैसे तो कहते हैं हम लोग इक्कीसवीं सदी में प्रवेश कर चुके हैं, महिलाएं पुरुषों से कंधे से कंधा मिला के चला चल रही हैं, सब कुछ हो रहा है, पर मैं तो जब ऐसे ऐसे प्रकरण सामने आते हैं तो देखती हूँ महिला तो आज भी पैर की जूती बनी हुई है, आज भी महिला अब आज भी पुरुषों के वो पैरों तले कुचली जा रही हैं, आज भी उन्हें आमिर खान जैसे पुरुषों की ज़रूरत है कि वो उनके हाथ पे थूके और वो सुपरस्टार बने। मैंने मैं तो देखिए आज मैं एक अपनी संस्था चलाती हूँ, एक पार्टी से जुड़ी हुई हूँ, और अगर पार्टी में अगर कुछ गलत है तो मैं उसे गलत भी कहूँगी। जैसे कि मुझे पता है कि जावेद हबीब भी हैं, वो बीजेपी पार्टी से जुड़े हुए हैं, तो कम से कम सबसे पहले उनको पार्टी से निष्कासित किया जाए, क्योंकि पार्टी जो है, मैं इस भाजपा पार्टी को सैल्यूट करती हूँ कि जिस पार्टी ने महिलाओं के लिए, खासकर मुस्लिम महिलाओं के लिए एक बहुत बड़ा स्टेप उठाया जो किसी पार्टी ने नहीं उठाया है। तो उसका रीज़न ये है कि अब महिलाओं की इज्जत और सम्मान के लिए जावेद हबीब को, क्योंकि मुझे इज्जत से नहीं बोलना चाहिए, मुझे बार बार गिल्टी फील होती है कि मैं उसका ऐसे नाम क्यों ले रही हूँ, पर मेरे संस्कार ऐसे हैं कि फिर भी मैं उसको इज्जत से बोल रही हूँ, तो उसको पार्टी से निकाला जाए।
और उस सबसे पहले मैं अपनी माँ बहन बेटियों से भी करती हूँ कि अपने बच्चों के अंदर प्लीज़ खुदा के वास्ते अच्छे संस्कार लाओ, मुसलमानों जागो, अपने घर में अच्छे संस्कार दो अपने बच्चों को, अपने बेटियों को। जो आदमी जावेद हबीब बाहर की बहन बेटियों की इज्जत नहीं कर सकता तो जाहिर सी बात है वो अपने घर की माँ माँ बहन बेटियों की भी इज्जत नहीं करता होगा। उस ऐसे इंसान से उनकी घर की बहन बेटियों को भी हिफाजत की ज़रूरत है, वो भी अपनी सुरक्षा करें। मैं ये भी अपील करना चाहती हूँ।
बहन जीनत ने ये बात कही, जावेद हबीब का नाम भी लिया, लेकिन मैं कहता हूँ ऐसे नरपिशाच राक्षस प्रवृत्ति के लोगों से सम्मान के साथ बात नहीं करनी चाहिए। कहते ना, जो भाषा जो समझता है उस भाषा में उसको जवाब और उसी भाषा में उससे बात करनी चाहिए।
बिल्कुल देना चाहिए।
वो नरपिशाच ऐसा राक्षस आदमी उसको वो सम्मान के योग्य नहीं है।
क्या आप मानती हैं कि उलेमाओं को है इनको शिक्षा देनी चाहिए और सही सदमार्ग दिखाना चाहिए?
बिल्कुल मानती हूँ, बिल्कुल।
तो कहाँ कमी रह गई जो वो क्या अपनी ड्यूटी सही से निभा नहीं रहे हैं? उन
नहीं, दर दरअसल आजकल के हम लोगों के लिए, मुस्लिम के लिए ये चीज़ है कि उलेमा जो है ना, वो उलेमा ना होकर के एक राजनीति बन गई है।
जी।
वो राजनीति करते हैं।
जी।
उनको सिर्फ ये है कि किस तरीके से जो मुस्लिम बहन बेटियां हैं, जो वो मतलब कि मर्द पुरुष भी, वो उनके हाथ की कठपुतली बनी रहे, कब वो तलाक देंगे, कब वो खुला करेंगे, कब ये हलाला होगा, इस तरीके की तमाम जो उनकी एक गंदी राजनीति चल रही है, जो उनकी दुकानें चल रही हैं, तो वो
जो ये तकरीर में बताते हैं इसमें उनको कुछ बदलाव लाना चाहिए और समाज के हित की बात भी करनी चाहिए।
नहीं, उन, उन्हें तकरीर ही क्यों करनी चाहिए? मेरी समझ में यही नहीं आता है कि उनको आखिरकार तकरीर क्यों करनी चाहिए।
जी।
जब हमारा कुरान शरीफ है, उसमें हर एक इंसान अपने आप अपने काबिल इतना, अपने आप को इतना काबिल बनाए कि उसे अगर वो मीनिंग से पढ़ेगा तो वो ख़ुद में एक मौलाना है, ख़ुद में एक तकरीर है। क्यों मौलानाओं के पास जाएगा? क्यों उनको बड़ा से जब वो आपकी इज़्ज़त नहीं करना जानते हैं, आपको सही राह दिखाना नहीं जानते हैं, तो आप अपनी राह अपने आप चुने ना। क्या ज़रूरत है इनके पास जाने की, उन्हें तकरीर उनकी सुनने की? ये क्यों अपना टाइम इतना वेस्ट कर रहे हैं? मुझे आप बताइए, किसी मौलाना ने कोई स्कूल
देखिए हर आद, हर आदमी इतना पढ़ा लिखा नहीं होता कि वो वे वेद पुराण या कुरान पढ़ सके।
क्यों नहीं होता है?
उसके लिए चाहे महात्मा बनाए गए हैं या मौलाना बनाए गए, ये इन लोगों को ये धर्म के ठेकेदार बनाया गया कि ये इनको सदमार्ग बताएंगे। तो ऐसे में उनकी कुछ जिम्मेदारी भी बनती है और उनको बताना भी चाहिए। तो किस हद तक वो सही कर रहे हैं और किस हद तक गलत कर रहे हैं, इस पर ज़रा प्रकाश डालें।
नहीं, देखिए, जो मेरा अपना पर्सनल, अगर मैं अपने आपको अपने व्यूज़ बताऊंगी तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल अब तक उन्होंने कोई काम ऐसा नहीं किया कि जिससे मैं ये कहूँ कि हाँ मौलाना ने बहुत अच्छे काम किए हैं, मुस्लिमों को के हित के लिए किए हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा कॉलेज यूनिवर्सिटी बनाई है।
जी।
तो अभी तक तो मेरी नज़र में ऐसा कुछ नहीं आया है।
जी।
तो इसलिए मैं ये आपसे भी पूछना चाहती हूँ कि फिर हम उन लोगों को क्यों इतनी बड़ी तरजीह दें, क्यों इतना बड़ा औहदा दें, क्यों हम उनके ऊपर डिपेंड हो जाएं?
जी।
फिर वही सवाल आ जाते हैं कि हम अपने आप में अपनी जो हमारी अपनी अंदर की जो ताकत है तो वो अपने आप हम क्यों नहीं पहचान सकते हैं?
सबसे बड़ा हमारा संस्कार है, हमें संस्कार पे चलना चाहिए।
संस्कार वो तो हमारा वो तब होगा ना कि जब हम लोग अपने अपने आप को अपने अंदर की पावर को पहचानेंगे।
जी।
हमें तो ये डर लगा रहेगा, अब वो डराया भी जाता है, डर क्या कि जो बेचारी जो स्लम बस्ती में जो ऐसी महिलाएं हैं जिनको दीन का नहीं पता है, तो बहुत सी महिलाएं महिलाएं ही महिलाओं के आजकल दुश्मन भी होती हैं, तो वो उनको ऐसी गाइड बता देती हैं ऐसी कि भाई अगर आप ये करोगे तो आपको गुनाह है, आप ये अगर आपने ये बात नहीं मानी तो आपको ये गुनाह लगेगा। तो वही चीज़ मैं कहना चाहती हूँ, मैं अभी भी बीजेपी पार्टी के सपोर्ट में नहीं बोलूँगी, पर जो काम मोदी जी ने किया तीन तलाक वाला, आखिरकार हमारे उलेमा जो कि मीनिंग से कुरान शरीफ जानते थे, हदीस जानते थे, उन्होंने ये बात महिलाओं को क्यों नहीं बताई कि एक बार में तीन तलाक कहने से तीन तलाक नहीं होती है। अगर मोदी जी ये कानून लेके आ गए कि अट्ठारह साल की जगह इक्कीस साल कर दिया जाए, तो उसमें उलेमाओं के पेट में क्यों दर्द हो गया कि भाई नहीं इक्कीस साल की? इसका मतलब उनको पता है कि एक माँ के परवरिश में खोट है, वो अपनी लड़कियों को इतनी ज़िम्मेदार बनाना ही नहीं चाहती है कि वो समझ सके कि मेरे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। अगर इसी बीच में ये बात समझाने के लिए डॉक्टर ज़ीनत अंसारी जाती हैं तो वो उनको ये कह देती है कि आपको तो दीन का क्या पता, क्योंकि इसलिए कि मैं सिर नहीं ढके हुए हूँ, जबकि मेरी आंखों में शर्म है, मुझे पता है सब कुछ।
ये थी ज़ीनत अंसारी हमारे साथ में। लेकिन मित्रों, हम एक बात आपको ज़रूर अवगत कराना चाहेंगे, किसी भी चीज़ को मानने के लिए सख्त से सख्त दंडात्मक कार्रवाई, और दंडात्मक कार्रवाई तभी संभव है जब कानून बहुत सख्त होंगे, क्योंकि ये बहुत छोटा सा कानून इसमें रखा हुआ है, वो यहाँ से चला गया, उसके खिलाफ कुछ होने वाला नहीं। बेलेबल ऑफेंस है सारे के सारे, नॉन बेलेबल ऑफेंस हों, और जिसमें सीधे के सीधे एक महिला की इस तरह से अपमान करना, यानी कि किसी की एक नृशंस हत्या कर देना, जीते जी जिसको जिंदा मार देना,
नहीं नहीं, हत्या नहीं कहेंगे उसकी, ये कहना चाहिए कि मैं तो कहता हूँ कि एक इज्जत पे ही हमला है, ये एक इज्जत पे हमला है। हत्या तो हत्या के बाद तो आदमी मर जाता है, फिर भी मतलब कि ये तो हो कि एक आत्मा पे, एक आत्मा पे, आत्मा पे प्रहार, आत्मा पे प्रहार हुआ है।
बार बार मरना, बार बार मरना है, रोजाना मरना है, आत्मा पर प्रहार हुआ है। जिस मांग को हिंदुओं में भरते हैं, जीवन भर की कसम खाते हैं, उस मांग के अंदर थूक भर दिया जाए, ऐसे नीच निकम्मे आदमी को सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसा जीनत जी ने कहा, ऐसा ही देश की पूरे की मांग है। इस तरह से मैं राजकुमार अग्रवाल, Hamara Metro Live के लिए, मेरे साथ हैं ज़ीनत अंसारी जी, मेरे साथ हैं नीरज पांडे जी। नमस्कार।